Next question 2006 का सवाल है। Question says two bodies A of mass 1 kg and B of mass 3 kg are dropped from heights of 16 meter and 25 meter respectively. सवाल ये ratio of the time taken by them to reach the ground will be, और चार ऑप्शन अपने को दे रखे हैं। ऑप्शन है 4/5 या 5/4, 12/5 या फिर 5/12। ना बहुत ही सिंपल सवाल है। तो सबसे पहले तो ये देखते हैं कि ये आपकी एच हाइट की बिल्डिंग है, वहाँ से आपने ए को और बी को दोनों को ड्रॉप किया है। ना ये सवाल अगर आप नोटिस करेंगे काइनेमेटिक्स का सवाल है, इसमें मास का कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, मास आपका चाहे जो भी हो, टाइम और वो जो है दोनों का इंडिपेंडेंट वो आएगा। यहाँ पे आपने जो एक को हाइट 16 मीटर से गिराया है, दूसरे को आपने 25 मीटर से गिराया है। सो ये आपकी एक की हाइट 16 मीटर है, एच की वैल्यू 16 मीटर, दूसरे का बी जिसको आपने गिराया है एच की हाइट 25 मीटर है। नाउ ऊपर से नीचे आने का टाइम अपने को पता है, जो ऊपर से नीचे आने का जो टाइम होता है उसको हम लिखते हैं अंडर रूट 2h/g। सो यहाँ पे अगर आप लिखेंगे TA divided by TB, क्योंकि आपका 2 और जी यहाँ पे कांस्टेंट है तो उससे कोई आपका फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी अंडर रूट 16 डिवाइडेड बाय 25, ये डायरेक्टली आपके एच के प्रोपोर्शनल होएगा। सो इसकी वैल्यू हो जाएगी 4/5। So that will be our final answer. Based on this हम कह सकते हैं कि option number A 4/5 would be the right choice.